आप देख रहे हैं एमएनएस NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मैं हूं आपके साथ शीबा शेख। तो आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। आइए एक नजर डालते हैं हेडलाइंस की ओर। मोदी सरकार आज कर सकती है बड़ी घोषणा। जयंत चौधरी, अनुप्रिया पटेल को दो दो, राजभर को एक सीट। यूपी में पहले सात सीटों पर लड़ने वाले RLD ने दो पर कैसे किया संतोष? आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। मोदी सरकार आज कर सकती है बड़ी घोषणा। पीएम की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक। लोकसभा चुनाव के तारीखों की घोषणा अभी तक नहीं हुई है। इसका मतलब यह है कि देश में चुनाव आचार संहिता लागू नहीं हुआ है। इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रविवार को मंत्री परिषद की बैठक की अध्यक्षता करेंगे और ये मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल की संभवत है आखिरी ऐसी बैठक होगी। प्रधानमंत्री समय समय पर नीति और शासन से जुड़े प्रमुख मुद्दों पर चर्चा करने के लिए मंत्रिपरिषद की बैठक करते रहते हैं, लेकिन रविवार को होने वाली बैठक अप्रैल मई में होने वाले लोकसभा चुनाव के लिहाज से अहम है। निर्वाचन आयोग अगले कुछ सप्ताह में चुनाव की तारीखों की घोषणा कर सकता है। निर्वाचन आयोग ने विभिन्न राज्यों में चुनाव की तैयारियों का जायजा लेना प्रारंभ कर दिया है। इससे पहले 2014 में निर्वाचन आयोग ने 5 मार्च को 9 चरण में लोकसभा चुनाव करवाने की घोषणा की थी और परिणाम 16 मई को घोषित किए गए थे। वहीं 2019 में आयोग ने 10 मार्च को 17 चरण के लोकसभा चुनाव की घोषणा की थी और परिणाम 23 मई को घोषित किए गए थे। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। जयंत चौधरी, अनुप्रिया पटेल को दो दो, राजभर को एक सीट। अमित शाह ने यूपी में ऐसे फाइनल किया गठबंधन। लोकसभा चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी बीजेपी ने एक सौ पंचानवे उम्मीदवार की लिस्ट जारी कर दी है। पार्टी की पहली लिस्ट में 115 पुराने चेहरे बरकरार रह गए हैं। इस लिस्ट में सत्ताईस एससी, इस लिस्ट में सत्ताईस एससी, अठारह एसटी और सत्तावन ओबीसी चेहरों का मौका दिया गया है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तीसरी बार वाराणसी में चुनाव लड़ेंगे और गांधीनगर से केंद्रीय मंत्री अमित शाह और लखनऊ से रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह चुनावी आंकड़े में ताल ठोकेंगे। पार्टी के उम्मीदवारों की लिस्ट जारी होने के बाद अमित शाह के घर पर शनिवार रात उत्तर प्रदेश में बीजेपी के सहयोगी दलों के साथ बैठक हुई। सबसे पहले RLD नेता जयंत चौधरी के साथ बैठक हुई। मीटिंग में तय हुआ कि गठबंधन RLD दो को सीट मिलेगी। बिजनौर और बागपत का सहमति बन गई है। RLD की तरह से कम से कम तीन सीटों की मांग हो रही थी। पिछले चुनाव में बागपत से बीजेपी और बिजनौर को बीएसपी की जीत हुई थी। RLD के बाद अब अमित शाह की मीटिंग अपना दल के साथ हुई। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। यूपी में पहले सात सीटों पर लड़ने वाले RLD को दो सीट कैसे किया संतोष? लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर राजनीतिक दलों ने अपनी अपनी तैयारियां तेज कर ली है। पश्चिम उत्तर प्रदेश में जयंत चौधरी की पार्टी RLD एनडीए के साथ मिलकर लोकसभा चुनाव लड़ेंगी। इसे लेकर भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय लोकदल के बीच सीट बंटवारे पर सहमति बन गई है। जयंत चौधरी को दो सीट पर ही संतोष करना पड़ा। इस पर बड़ा सवाल उठता है कि सात सीटों पर चुनाव लड़ने वाले RLD ने दो सीट पर कैसे समझौता किया। आइए जानते हैं इसके पीछे की वजह। पश्चिम उत्तर प्रदेश के प्रभाव रखने वाले RLD ने इंडिया गठबंधन से नाता तोड़ दिया। अब जयंत चौधरी पश्चिम यूपी के भाजपा के साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे। इसे लेकर भाजपा और RLD के बीच समझौता हो गया है। बताया जा रहा है कि भाजपा ने पश्चिमी यूपी में दो सीटों पर ऑफर दिया था। जयंत चौधरी के खाते में बिजनौर और बागपत की सीटें आई है। RLD के उम्मीदवार इन दोनों सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। अब आप हमारे चैनल को मोबाइल ऐप पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app download करें। आप इसे इंस्टा, हाई क्विक, ट्विटर, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं www.mnsnewstv.com पर। अब वक्त तो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखते रहिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए हमारे साथ MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।